ayodhya में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह आज से शुरू हो चुका है। आज पहला दिन है और आज से लेकर के 22 जनवरी तक ये प्राण प्रतिष्ठा समारोह चलेगा। और यहाँ से आज रवाना हो रहे हैं प्रकांड विद्वान विद्वान लक्ष्मीकांत शास्त्री जी। और ये वो परिवार है जो कि छत्रपति शिवाजी के राज्य अभिषेक में भी इन्हीं के पूर्वज यहाँ से महाराष्ट्र गए थे। और आज वो सुनहरा दिन है जब प्रकांड विद्वान लक्ष्मीकांत शास्त्री जी भी ayodhya के लिए रवाना हो रहे हैं। गुरुजी, आज कितना बड़ा दिन है आपके लिए जब आप रवाना हो रहे हैं ayodhya के लिए प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए?
ये तो पूर्वजों का पुण्य है हमारे कि उनके आशीर्वाद से, महात्माओं के आशीर्वाद से हम ये कार्य कराने जा रहे हैं। भगवान प्रभु सबको आशीर्वाद दें और सबको फले फूले, यही हमारी कामना है।
गुरुजी, आज वहां पर क्या शुरुआत हो रही है? आज 16 जनवरी है, आज से शुरुआत हो गई है प्राण प्रतिष्ठा समारोह की।
आज वहाँ जल यात्रा होती होगी। इस समय कलश कलश यात्रा, जल यात्रा जो है वो आज भगवान की दिन भर भ्रमण होगा, नगर भ्रमण, उसमें सब व्यतीत हो जाएगा आजकल।
आज के दिन के बारे में कुछ खास बताइए, आज कलश यात्रा में क्या क्या होता है?
नहीं, रथ यात्रा में जल पूजन है, वरुण पूजन है, और क्या नाम की जो कलश यात्रा में जो मूर्ति छोटी वाली जाएगी उसको साथ में लेके सभी दर्शनार्थी, शोभायार्थी जो वहाँ उपस्थित होंगे वो सब उसमें शामिल होंगे। यही कार्य आज का विषय है।
और फिर जैसे जैसे आगे दिन बढ़ेगा क्या क्या चीजें होंगी, क्या क्या प्राण प्रतिष्ठा समारोह की क्या क्या पूजन होंगे?
आएगा
आगे जैसे जैसे दिन बढ़ेगा, 17 तारीख, 18 तारीख, क्या क्या?
हाँ हाँ, तो वो तो अब कल कल जो है, कल तो वहाँ आरंभ है यज्ञ का। उसमें जो है पहले यज्ञ यजमान का प्रायश्चित, यजमान के प्रायश्चित के उपरांत स्नान उन करके तैयार हो जाएंगे। तब गणेश पूजन, पुण्याहवाचन, वरुण पूजन, मातृका पूजन, वसोर्धारा पूजन, आयुष्य मंत्र जप, नांदी श्राद्ध। नांदी श्राद्ध के पश्चात जितने विद्वान बाहर से बुलाए गए हैं, आहूत किए गए हैं, निमंत्रित किए गए हैं, उनको सभी को वर्ण देके और मंडप में बुलाया जाएगा।
आप जब जा रहे हैं प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए, आप किस तरह का पूजन कराएंगे, आपका क्या रोल रहेगा वहां पर?
हमारा तो हम वहाँ दिन भर मंडप में ही रहेंगे, मंडप का कार्य चालू रहेगा सवेरे से शाम तक, रात तक चलेगा, उसी में हम वहाँ विराजमान रहेंगे।
तो आप क्या दिशा निर्देश देंगे, किस तरह से होगा, किस तरीके से होगा प्राण प्रतिष्ठा समारोह? आपका दिशा दिशा निर्देश होगा किस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा समारोह संपन्न?
हाँ हाँ ये ये तो हमारे जो लोग गए हुए हैं वहाँ विद्वान और आए हुए हैं, वो लोग सभी लोग सहयोग करके उस कार्य को गति देंगे और वो कार्य आगे बढ़ता रहेगा बराबर।
गुरुजी, आप ही के पूर्वज छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक में भी गए थे,
ये, ये तो आख्यायिका है, कितने सौ साल वर्ष की पूर्व बात है, वो तो हम लोगों को तो कोई स्मरण उसका है नहीं। अब जो आख्यायिकाएं हैं वो हम लोग सुन रहे हैं, उसकी मर्यादा का पालन कर रहे हैं।
तो आज कितना बड़ा सौभाग्य है कि आप फिर उसी परंपरा को निर्वहन करते हुए आज भगवान राम के मंदिर में जा रहे हैं।
ये तो हमने आपसे पहले कहा कि तो हमारे पूर्वजों का पुण्य, संत महात्माओं के आशीर्वाद, देवताओं के आशीर्वाद हमारे ऊपर, हमारे पूर्वजों के ऊपर रहे कि आज ये दिन हम लोगों को प्रस्तुत देखने को प्राप्त हुआ।
गुरुजी, आप भी गुरुजी के साथ जा रहे हैं। हम इस बात पर भी जोर डालेंगे कि छत्रपति शिवाजी के समय भी आप लोगों के पूर्वज गए थे और आज राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के समय भी आप लोग जा रहे हैं, और कितना बड़ा सौभाग्य है ये। और अभी से जो आज से शुरुआत हो रही है पूजा की, उसके बारे में जरा विस्तृत जानकारी दी।
ये तो हम लोगों का पूर्वजों का आशीर्वाद ही है, बड़े लोगों का आशीर्वाद है, जिसके कारण आज ये दिन हम लोगों के सामने प्रस्तुत हुआ है। और जहाँ तक प्राण प्रतिष्ठा की बात है तो प्राण प्रतिष्ठा के क्रम में सब विदित हो ही गया है। वैसे जल यात्रा होगी, उसके बाद कर्म कुटीर का कार्यक्रम होगा, जो मूर्ति है वो आ, हम लोग को दी जाएगी मूर्तिकार द्वारा। उसके बाद फिर प्राण प्रतिष्ठा के आगे की प्रक्रियाएं शुरू हो जाएंगी। प्राण प्रतिष्ठा के क्रम में जैसे आपको पता ही है, सबसे पहले जो यजमान निश्चित हुए हैं कल, उनका प्रायश्चित होगा। प्रायश्चित कर्म में जो है दशविध स्नान उनका होता है, दस प्रकार की वस्तुओं से उनको स्नान किया जाता, कराया जाता है। उसके पश्चात फिर उसका हवन होता है। हवन होने के बाद वो पंचगव्य, ये तो बाहरी शुद्धि हुई जो स्नान करने से होती है, आंतरिक शुद्धि जो है वो पंचगव्य प्राशन के बाद होती है। जब पंचगव्य प्राशन वो कर लेंगे, उसके पश्चात वो इस यज्ञ के लिए, प्राण प्रतिष्ठा के लिए पूरी तरीके से अधिकृत हो जाएंगे और वो जितने दिन वहाँ रहेंगे उनको उसी प्रकार का आचरण करना होगा जो वहाँ की आचार संहिता के हिसाब से बताया जाएगा। सात्विक भोजन, भूमि पर शैया करना, इस प्रकार के सारे जो बंधन है वो उनको पालन करने होंगे। उसके पश्चात मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा के क्रम में जो मंडप हमारा बना है उसमें सारे जो देवताएं हैं, देवता हैं, चारों वेदियां बनी हैं, उनका स्थापन होगा। प्रधान वेदी पर भगवान राम का स्थापन होगा, अग्नि स्थापन होगा, फिर ग्रह याग होगा, जो नवग्रह वहाँ स्थापित है उनका ग्रह याग होगा। उसके पश्चात फिर प्राण प्रतिष्ठा के क्रम में ही जो मूर्ति है उनके विभिन्न प्रकार के अधिवासन होंगे। अधिवासन में जैसे कि जलाधिवास, भगवान को जो है जल में अधिवासन कराया जाएगा, फिर अन्न में अधिवासन कराया जाएगा, पुष्पाधिवास, घृताधिवास, अनेक तरह के अधिवासन हैं जो वहाँ उपलब्ध उस समय होगा, जितना समय वहाँ पर रहेगा उस हिसाब से सारे अधिवासन संपन्न होंगे। उसके पश्चात जो कल हमारा जो प्रासाद बना है, इतना बड़ा मंदिर जो बना है, उस प्रासाद का स्नपन होगा। वो स्नपन जो है वो इक्यासी कलशों से होता है और इक्यासी कलशों में विभिन्न प्रकार की औषधियाँ उसमें पड़ी होती हैं, विभिन्न प्रकार के फल फल हैं, उसके बाद अलग अलग वृक्षों की जो पत्तियाँ हैं, औषधियाँ हैं, मृत्तिका है, इन सबसे जो है और एक प्रकार विशेष प्रकार का काढ़ा बनता है, उस काढ़े से जो है वो पूरे प्रसाद का स्नपन होगा, उसकी शुद्धि होगी। और इसी क्रम में फिर भगवान का भी स्नपन होगा, वो 108 कलशों से होता है। उसमें भी विभिन्न प्रकार की 108 कलशों में जो है औषधियाँ होती हैं, पत्ते होते हैं, छाल होते हैं, रत्न होते हैं और सहस्र छिद्र का एक पात्र होता है, इसमें 1000 छिद्र होते हैं, उनसे उस पात्र से भगवान का स्नान होता है। ये सब होने के पश्चात फिर भगवान का आखिरी में जो है शय्याधिवास होता है और शय्याधिवास होने के पश्चात फिर भगवान जब उठते हैं तो फिर उसी उठने के उठने के बाद ही जो है, उठाने के बाद ही उनको फिर भगवान की प्राण प्रतिष्ठा जो कि सूक्ष्म मुहूर्त दिया गया है उसमें प्राण प्रतिष्ठा नरेंद्र मोदी जी के द्वारा संपन्न होगी।
आज जो गुरुजी वहाँ पर समारोह हो रहा है, आज ये दिन भर कितने दिन तक, कितने देर तक चलेगा और आज क्या क्या विधि होगी पूजन की?
आज जहाँ तक यह है कि प्रायश्चित तो होगा शायद, उसके पश्चात फिर जल यात्रा और इसी क्रम में सारे कार्यक्रम जैसे मैंने बताए हैं वो सब चलते रहेंगे।
गुरुजी, जिस तरीके से आप लोगों के पूर्वज का एक बहुत बड़ा इतिहास रहा है, आप लोगों ने क्या सुना है अब तक उनके बारे में, और जिस तरीके से छत्रपति शिवाजी की बात होती है उस तरीके उस संदर्भ में आप लोगों ने अब तक क्या स्मरण सुने हैं?
ये सब बातें तो हम गौरवान्वित करने वाली है, अवश्य हैं ही, और सुना है केवल, कभी अब देखा तो नहीं, लेकिन अब अब ज़्यादा प्रचार में आने से जो है और गौरव का गौरव की अनुभूति होती है कि इस प्रकार से हमारे पूर्वजों ने पहले भी जो है इस प्रकार के बड़े बड़े कार्य कराए हैं। और जहाँ तक बड़े कार्यों की बात है तो हमारे जो ताऊ जी हैं लक्ष्मीकांत जी, इन्होंने भी बहुत बड़े बड़े यज्ञ जो है करा कराए हैं, जिसमें कि लक्ष्य चंडी जैसे यज्ञ हैं। करीबन कुछ नहीं तो मुझको लगता है कि तीस चालीस लक्ष्य चंडी यज्ञ इन्होंने कराए होंगे। उसके पश्चात सोम याग जो सब सबसे बड़ा याग माना जाता है, उसका भी प्रतिनिधित्व इन्होंने जो है नेपाल में काठमांडू में किया था और एक बार यहाँ वाराणसी में भी हुआ था।
गुरुजी, अंतिम सवाल आपसे ये है कि प्राण प्रतिष्ठा का, का जो समय है, जो नक्षत्र है, क्या वो पूरा दिन 22 जनवरी का बेहद शुभ माना जा रहा है और लोग लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि उस दिन जो भी मांगलिक कार्य हो लोगों के घर में भी उसी दिन कोशिश की जा रही है?
तो ऐसे मुहूर्त जो है बहुत कम मिलते हैं। इतना मुहूर्त का शोधन किया गया है, वो मुहूर्त जो है सो अत्यंत शोभनीय है और बहुत भारतवर्ष के लिए अत्यंत फलदायक, शुभदायक है।
है। कुछ परिवार के लोगों से ही बात कर लेते हैं। अब गुरुजी तो आगे जाएंगे। गुरु, बताइए कि, कि जिस तरीके से आपके परिवार का एक इतिहास रहा है कि, अम, अम, छत्रपति शिवाजी के समय भी आपके परिवार के लोग ही वहाँ पर राज्याभिषेक में गए थे, कितना गौरवान्वित करता है ये पल आपको?
हम लोगों को तो बहुत गौरवान्वित लग रहा है और हमारे लिए तो सब राम कृष्ण सब हमारे ससुर जी ही हैं, उन धन्य हो गए हम लोगों का इ- स्कूल में आके। बस यही कहते हैं जय श्री राम। अच्छे से सारा प्रोग्राम हो जाए और हम लोगों को उनका आशीर्वाद मिले।
माता जी, कितना बड़ा गौरवान्वित करने वाला ये पल है, क्योंकि आप लोगों के प-, परिवार का एक इतिहास भी रहा है।
ये हमारे जेठ जी हैं, मैं उनकी छोटी भावज हूँ। आप जो है आज हम लोगों को ये गौरव है कि हम लोग इस, इस परिवार में आए हैं, ये हम लोग का सौभाग्य है। और अब इससे बड़ा भाग्य और क्या चाहिए कि आज हम माने हमारे जेठ जी जो हैं वो प्राण प्रतिष्ठा के लिए ayodhya के लिए जा रहे हैं। अब मैं आगे नहीं बोल पा रही हूँ।
कितना भावुक करने वाला क्षण है, परिवार के लोगों के आंखों में देख करके आप समझ सकते हैं। हम और भी माता जी हैं, उनसे बात करते हैं। आज दो शब्द बताइए आप, आप
दोन शब्द बोलून द्या ये ये हाँ, काही पण असं
आज, आज कितना बड़ा दिन है, क्योंकि आपके पूर्वज भी छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक में गए थे, आज गुरुजी जा रहे हैं राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में।
मतलब कुछ बोलते नहीं बनता है। बहुत हमको आनंद है। और आगे क्या।
आप लोगों को क्या कितना आनंद है आज, और क्योंकि आप लोगों के परिवार का एक इतिहास रहा है, छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक में आप लोगों के पूर्वज गए थे और आज राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में गुरुजी जा रहे हैं।
बहुत ही गौरवजनक बात है, बहुत ही गौरव की बात है कि जैसा उनको मिला ऐसा क्षण जो पूरे भारतवर्ष में इसमें उनका नाम हो रहा है।
बहुत ही।
ऐसे तो बहुत ही है विद्वान आदमी है बहुत ही, लेकिन इस पल ने उनको और पूरे परिवार के साथ में पूरे उनको एकदम वो कर दिया, गौरव पूरा कर दिया, उनका गौरव और बढ़ा दिया। उसके, उसके साथ ही साथ हम लोग भी पूरे उनके इसमें आ गए। हम लोग के पूरा भाग्य है हम लोग को जो ऐसा पल हम लोग को मिल रहा है। बहुत ही मुश्किल वो है। और बहुत
आप लोगों ने इससे पहले भी सुना है कि आप लोगों के पूर्वज भी राज्याभिषेक में गए थे, उस बात, उस बात को सुना।
हाँ, हम लोग के पूर्वज भी गए थे, उनके ससुर जी ने पर शिलान्यास किया था उस समय शुरुआत में जो है राम जी का शिलान्यास उन्होंने ही किया था भूमि पूजन का। और वो ayodhya से ही है, उनका ससुराल भी ayodhya से ही है, हमारी सासू माँ ayodhya की पुत्री है। तो ये सारा बहुत ही सौभाग्य की बात है कि जो इतना बड़ा पल हम लोग के परिवार में मिला है। धन्यवाद।
छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक में भी गए थे, ये भी सुना होगा आप लोगों ने।
हाँ, सुना है, सुना है उनका भी। हाँ,
कितना गौरव लगता है कि आपके इतना ऐतिहासिक, ए, इस पीढ़ी का एक ऐ-, इतिहास है।
हम लोग को बहुत ज़्यादा गौरव है। एक तो इस घर की हम लोग बहुएं हैं, हम लोग को बहुत ज़्यादा इतना गौरव हो रहा है कि उनके ख़ानदान में हम लोग आए हैं। हम लोग को भी ये सब देखने को मिल रहा है, सब करने को मिल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
तो ये परिवार जहां एक तरफ बेहद खुश है, बेहद आह्लादित है कि जो गौरवशाली इतिहास रहा है इस पीढ़ी का, आज वो इतिहास फिर से दोहराया जा रहा है। और गुरुजी खुद लक्ष्मीकांत दीक्षित जी सतासी वर्ष की आयु में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए काशी से रवाना हो रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट शिवम मिश्रा के साथ सुशांत मुखर्जी, न्यूज़ नेशन, वाराणसी।